Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हो दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो डिनर के लिए मैंने यहाँ पे तैयार किया हुआ था kathal ki sabji, जो कि मैंने चपाती के साथ बनाया था। और ये रोटी, पराठे, पूड़ी जिसके साथ आप पसंद करते हो उसके साथ इस सब्ज़ी को एंजॉय कर सकते हो। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी लगता है। तो यहाँ पे चलिए हम देख लेते हैं कि हमने kathal ki sabji कैसे बनाई है। तो यहाँ पे kathal ki sabji बनाने के लिए मैंने ये देखिए कटहल ले लिया है। इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है और ये बड़े वाले कटहल हैं तो इसमें जो बीज होते हैं बड़े बड़े मैंने उसको निकाल दिया है, क्योंकि सब्ज़ी में फिर मुझे उसका टेस्ट नहीं पसंद है, इसलिए मैंने निकाल दिया है। अगर आपको पसंद है तो आप डाल के बना सकते हो सब्ज़ी में। तो इसको हम एक सीटी तक आने का तक बॉयल करेंगे, बहुत ज़्यादा इसको बॉयल नहीं करना है, हाँ, लेकिन एक सीटी तक आने तक बॉयल करेंगे। और बॉयल करने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा हल्दी और नमक डाल दिया है ताकि टेस्ट थोड़ा सा आ जाए। तो चलिए अब इसको एक सीटी लगा के बॉयल कर लेते हैं और जब तक ये बॉयल हो रहा है मसाले तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मसालों के लिए मैंने ये देखिए दो प्याज, दो हरी मिर्ची, लहसुन, अदरक। इसमें सब्जी में लहसुन थोड़ा ज़्यादा लगता है तो आप लोग देख लेना। यहाँ पे आप लहसुन और अदरक का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे मसाले हमारे रेडी हो चुके हैं। तो मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा सरसों का तेल लिया है, आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हो, कुकिंग ऑयल। तो वैसे आप चाहो तो आप सिर्फ कटहल की ही सब्ज़ी बना सकते हो, बट आप एक बार ऐसे भी ज़रूर ट्राई करना, आपको ज़रूर पसंद आने वाला है। तो मैंने यहाँ पे दो छोटे साइज़ के आलू लिए हैं जो कि थोड़े बड़े-बड़े टुकड़ों में ही कट किया हुआ है। इसको मैं फ्राई कर लूँगी, जैसे अंडे को फ्राई करते हैं वैसे ही गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसको फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, और अब इसी तेल में हम अपने मसालों को भुनेंगे। तो मसालों के लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले खड़े मसाले लिए हैं, दालचीनी के दो छोटे-छोटे टुकड़े लिए हैं, इलायची, काली मिर्च, छोटी इलायची और लौंग और जीरा, दो तेज़ पत्ते। इसको हम तेल में डालेंगे और इसको भूनेंगे। हल्का सा इसमें से खुशबू आने लगे, मसालों की बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगती है, आने लगे तब हमने जो पेस्ट बना के रखा है प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची का, उसको इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे। ये देखिए इसका कच्चापन बिल्कुल से निकल जाना चाहिए। मसालों के कच्चेपन अगर सब्जियों के अच्छे से निकले रहते हैं ना तो सब्जियों का टेस्ट टू गुड आता है, बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो कि हम प्याज को बहुत अच्छे से भून रहे हैं ताकि इसका कच्चा टेस्ट निकल जाए। तो यहाँ पे कच्चा टेस्ट इसका निकल चुका है। अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो नमक है, हल्दी है, लाल मिर्ची है और जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, ये चीज़ें मैंने इसमें ऐड कर दी हैं। अब इसको डाल के भी हम अच्छे से भूनेंगे चलाते हुए, जब तक इसमें से तेल ना निकल आए, मसालों से साइड साइड से तेल ना छोड़ दे। ये देखिए आप देख सकते हो साइड साइड से इसमें तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। तो अब इसमें हम टमाटर की प्यूरी डालेंगे।
यहाँ पे मैंने तीन चार टमाटर को अच्छे से धुल के इसको भी पेस्ट बना लिया था। ये देखिए, अब इसको भी डाल के हम अच्छे से इसको भूनेंगे। टमाटर का भी कच्चापन निकल जाना चाहिए। और अब आप अगर इसमें थोड़ा और टेस्ट बढ़ाना चाहते हो तो आप घर पे जो मल, दूध का मलाई होता है उसको भी यूज़ कर सकते हो, क्रीम यूज़ कर सकते हो। मैंने नहीं किया हुआ है। और अब इसमें हमने थोड़ा सा डाला है हींग। हींग का टेस्ट इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। आप चाहो तो तड़के के साथ ही डाल सकते हो, बट मैंने मसाले के भुनने के साथ डाला हुआ है। अब इसको हम ढककर थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे ताकि मसाला और टमाटर सब कुछ अच्छे से भुन जाए और थोड़ा सा अच्छे से पक जाए। और सारे मेरे आलू अच्छे से पके हुए हैं और साथ में थोड़ा और पक जाए इसलिए हम मसाले के साथ डाल देंगे ताकि मसाले और आलू एक दूसरे में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएं। और साथ में ये देखिए जो हमने बॉयल करके कटहल ले रखा हुआ है ये भी इसके साथ में ही ऐड करेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। कटहल तो सबका अपना अपना बनाने का तरीका होता है, कई तरीके से लोग बनाते हैं। बहुत लोग नहीं बॉयल करते हैं और जैसे मैंने आलू फ्राई किया वैसे लोग कटहल को फ्राई करके तब बनाते हैं। मैं उस तरीके से भी बना बनाई हुई हूँ। और अगली रेसिपी हम या नेक्स्ट टाइम हम ऐसी ही कोई रेसिपी फिर से आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। फ़िलहाल मैंने ये नए तरीके से बनाया है तो आप लोग भी इस रेसिपी को एंजॉय करो। अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को शेयर करना और कमेंट्स करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो आप देख के ही बता सकते हो कि देखने में ही कितना यमी लग रहा है यहाँ पे। तो अब इसके ऊपर से हम डालेंगे गरम मसाला। जी हाँ, गरम मसाला। गरम मसाला का टेस्ट इसमें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि ये नॉन वेज का टेस्ट बिल्कुल दिशा देता है। तो यहाँ पे ये देखिए, और मैंने दो हरी मिर्ची ऊपर से यूज़ की है। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप कच्ची हरी मिर्ची इसमें ज़रूर डालिए, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। ये देखिए, तो चलिए अब यहाँ पे ये देखिए मैंने इसको ढककर छोड़ दिया था। ढक के खोलने के बाद आप देखोगे ये देखिए बहुत ही अच्छी खुशबू इसमें से आ रही है। तो यहाँ पे अब ये मेरा kathal ki sabji बनके रेडी है। अगर आपको ग्रेवी वाली चाहिए तो आप साथ में इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो और उसको फिर अच्छे से पका सकते हो। मैंने यहाँ पे सूखी सब्जी बनाई हुई है, जैसे रेस्टोरेंट वगैरह में मिलता है, मैंने वैसा बनाया हुआ है। तो यहाँ पे हमारी kathal ki sabji बनके रेडी है, तो इसको हम सर्व कर लेते हैं, खाने की तैयारी करते हैं। तो आपको अगर ये मेरी वीडियो और ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है, थोड़ी सी भी, तो प्लीज़ यार लाइक शेयर कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आप लोगों के कमेंट्स पढ़ के दिल को बहुत ही अच्छा लगता है और फेस पे प्यारी सी स्माइल आती है। तो चलिए यहाँ पे kathal ki sabji को एंजॉय करते हैं और चलिए हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Take care, bye bye, thank you, thanks for watching, bye bye.